जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, धन, लक्ष्मी, पैसा सिर्फ हमारे ऐश्वर्य के साधन जुट जाएं इसीलिए नहीं होता। हम अपना भरण पोषण कर लें सिर्फ इसलिए भी नहीं होता। आपके पास यदि धन है, आपके पास लक्ष्मी है, आपके पास पैसा है, तो आप धार्मिक कार्य भी कर सकते हैं, किसी जरूरतमंद का पेट भी भरवा सकते हैं। साथ ही दान या अच्छे कार्य जैसे पशुओं को खाना, पशुओं का पेट भरवाने का, गाय के लिए चारे की व्यवस्था, पक्षियों के लिए दाने की व्यवस्था, मछलियों के लिए उनके दाने की व्यवस्था, चींटियों के लिए उनका भोजन, ये भी कार्य कर सकते हैं यदि आपके पास धन है तो। आप किसी व्यक्ति को, यदि कोई कन्या का विवाह हो रहा है और उनके पास धन नहीं है, पैसा नहीं है, आप उसमें मदद कर सकते हैं। यानी बहुत सारे ऐसे कार्य कि जो कोई नहीं कर पा रहा हो, आप कर सकते हैं। धन सिर्फ हमारे साधनों को जुटाने का ही कार्य नहीं करता, हमें भगवान से जुड़ने के लिए भी एक मौका देता है, अवसर देता है। इसलिए धन सभी को चाहिए और धन की इच्छा सभी को होनी भी चाहिए, क्योंकि सिर्फ अपने लिए नहीं, धर्म, धार्मिक कार्यों के लिए भी धन उपयोग में आता है। आज मैं कैसे आप छोटे से छोटा उपाय करके धन प्राप्ति के साधन बढ़ा सकते हैं, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाली हूँ। शुरू से अंत तक आप अवश्य देखें, लाइक भी अवश्य करें। साथ ही यदि मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों, किसी भी मंगलवार, आपको एक ही मंगलवार को करना है। किसी भी मंगलवार को आप एक मिट्टी का बर्तन ले लें। आप गमला ले सकते हैं और कलश भी ले सकते हैं, वैसे गमला ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसमें साबुत सूखा धनिया, जो धनिया आता है, खड़ा धनिया ले लें और 11, 21 जितनी आपकी श्रद्धा है उतने सिक्के डाल दें और ऊपर से थोड़ी सी मिट्टी डाल दें। सिक्के ऐसे डालें कि सिक्के ऊपर ही, मिट्टी के सबसे ऊपर ऊपर होना चाहिए, अंदर नहीं जाना चाहिए। सूखा धनिया ऐसे डालें कि आपको जब जल डालें, जब धनिया उग आए, जैसे आप कुछ बीज रोपते हैं वैसे आपको सूखा धनिया डालना है। मिट्टी व धनिया को हल्के हाथ से मिक्स कर दें और थोड़ा सा पानी डाल दें। ऐसा करने के बाद बर्तन को उत्तर दिशा में रख दें और हर रोज प्रतिदिन थोड़ा-थोड़ा पानी दें। जब धनिया निकल जाए, धनिया की पत्ती ऊपर आ जाए तो उसे उपयोग में ले लें। आप प्रयोग में ले सकते हैं। और सिक्कों को लाल कपड़े में बांधकर, आप सिक्कों को इसीलिए मैंने कहा था कि आप गमले में ऊपर की तरफ सिक्कों को डालें। आप पूरे सिक्के निकाल लें और लाल कपड़े में बांधकर घर या कार्यालय में कहीं भी लटका दें। धन आगमन का यह टोटका आपके लिए काफी कारगर सिद्ध होगा। मनोकामना की पूर्ति के लिए सुबह सबसे पहले अपना राइट हैंड साइड के पैर को धरती पर रखें, फिर स्नान और ध्यान के बाद श्यामा तुलसी के पौधे पर जल में दूध मिश्रित कर कर और समर्पित करें और अपनी मनोकामना बताएं। इसके बाद सायंकाल के समय सरसों के तेल में अखंडित लौंग रखकर, जो लौंग खंडित नहीं हो उसे रखकर और किसी भी स्थान पर जहां कोई ज़्यादा लोग नहीं हो, भीड़ भाड़ नहीं हो, ऐसे स्थान पर आप रखकर जला दें। ऐसा करने से आपकी धन की समस्या भी समाप्त हो जाएगी, साथ ही आपकी मनोकामना अवश्य और जल्दी ही पूरी होगी और साथ में इष्ट देव का आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा। कर कर देखें श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ। ओम नमः शिवाय।